Hello Friends, APNA KITCHEN me aapka swagat hai. आज मैं मछली की बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसके लिए मैं छः पीसेस मछली का ले ली हूँ और ये पेटी वाला हिस्सा है, ये देखिए। तो इसका हम पकौड़े बनाएंगे। तो मछली के पेटी वाले हिस्से में कांटे लंबे लंबे होते हैं, तो बच्चे हों या बड़े बहुत ही ईजिली इनको खा पाते हैं और मुंह में लगते नहीं हैं कांटे। तो इसलिए कभी भी मछली का पकौड़ा बनाएं तो इस तरह के मछली के पेटी वाले हिस्से लें। अगर आपके मार्केट में मछली का पेटी वाला हिस्सा नहीं मिलता है तो मछली पूरी खरीदिए और मछली का पेटी वाला हिस्सा अलग निकाल करके रख लीजिए और बाकी का जो मछली के पीसेज रहेंगे उनको आप फ्राई करके खाइए या फिर ग्रेवी बना करके खाइए। मछली की ढेर सारी रेसिपीज आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो अभी इनको साइड में रखेंगे और बेसन का बैटर बना लेंगे। तो इसके लिए एक बाउल में डालेंगे तीन बड़ा चम्मच बेसन, उसी चम्मच से एक चम्मच चावल का आटा, इससे पकौड़े क्रिस्पी बनेंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे मसाले। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये तीखे कम होते हैं और कलर बहुत अच्छा आता है। आधा चम्मच चिली फ्लेक्स यानी कूटी हुई लाल मिर्च और एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा नींबू ले लेंगे और इनको निचोड़ लेंगे। तो ऐसे इनका पूरा रस निकाल लेंगे। इससे हमारा पकौड़े बहुत ही ज़्यादा चटपटे बनेंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। अब हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच नमक। अब इन सभी मसालों को अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। तो मसाले मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे, एक ही बार नहीं डालिएगा, नहीं तो बैटर पतले हो जाएंगे। तो बैटर को हमें एकदम गाढ़ा रखना है। तो ऐसे थोड़ा-थोड़ा पानी डालेंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ऐसे चम्मच के हेल्प से इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट तक इनको लगातार फेंट लेंगे ताकि बैटर की गुठलियाँ ख़त्म हो जाए और बैटर बहुत ही अच्छा फ्लफी हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, बैटर को हम अच्छे से मिक्स कर लिए, अच्छे से फेंट लिए दो से तीन मिनट और आप देख सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी कैसी होनी चाहिए, ना तो ज़्यादा पतला और ना ही ज़्यादा गाढ़ा। अब हम मछली के पीसेज को एक एक करके लेंगे और ऐसे बैटर में डिप करते जाएंगे। तो ऐसे अच्छे से हाथों से लगा लेंगे। तो मछली के पीसेस ऐसे पूरी तरह से अच्छे से बैटर में लिपटे होने चाहिए। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो तेल को मैं हाई फ्लेम पर पहले गरम कर ली हूँ और अभी मैं पकौड़ों को डालने के पहले गैस का फ्लेम एकदम लो कर दी हूँ। लो फ्लेम पर पकौड़ों को एक तरफ से तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि इनका कलर नीचे हल्का हल्का गोल्डन ब्राउन न दिखने लगे। उसके बाद हम पकौड़ों को दूसरी तरफ पलटेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एक तरफ से ये फ्राई हो गए हैं और आप देख सकते हैं झाग बनना भी कम हो गए हैं। तो अब हम इनको दूसरी तरफ पलट देंगे। अब हम गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। मीडियम फ्लेम पर पकौड़ों को दूसरी तरफ से कुछ सेकंड तक फ्राई कर लेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों तरफ से पकौड़े गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अब इनको हम ऐसे उलट पलट करते हुए दोनों तरफ से अच्छे से सेंक लेंगे ताकि पकौड़े बाहर से बहुत ही अच्छे क्रिस्पी हो जाएं और अंदर से अच्छे से कुक हो जाएं। गैस का फ्लेम मीडियम ही रखेंगे और कुछ सेकंड और इनको फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, कुछ सेकंड और मैं इनको फ्राई की और आप देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं और आप इनका कलर भी देख सकते हैं बहुत ही अच्छा आया है। तो अब हम इनको निकाल लेंगे। तो ऐसे एक एक करके पकौड़ों को इस तरह से साइड में लाएंगे कढ़ाई के और इनका एक्स्ट्रा तेल निकाल लेंगे और ऐसे टिश्यू पेपर के ऊपर निकाल करके रखते जाएंगे। तो फ्रेंड्स, बहुत ईजी है इस पकौड़े को बनाना, बनाइएगा ज़रूर और खाने में इतना टेस्टी लगेगा कि हर बार आप इस पकौड़े को बनाना पसंद करेंगे। इसी तरह से बाकी का पकौड़े भी बना लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी मछली का पकौड़ा बन के रेडी है। आप इसे टोमेटो सॉस के साथ सर्व करिए या फिर ग्रीन चटनी के साथ। मैं आपको खाने का तरीका भी बता देती हूँ। ऐसे बीच से तोड़ेंगे तो एक साइड में सारे कांटे हो जाएंगे और देख रहे हैं ना कांटे कितने लंबे लंबे हैं। तो ऐसे निकाल करके साइड में रखते जाएंगे और इनको ऐसे टोमेटो सॉस के साथ या फिर ग्रीन चटनी के साथ खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो इसलिए मछली की पेटी वाले हिस्से से पकौड़े बनाएंगे ना तो सभी लोग बहुत ही आराम से खा पाएंगे, मुंह में लगेगा नहीं। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। फिर मिलते हैं एक नई टेस्टी और बहुत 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 ही आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।